केंद्र की मोदी सरकार की किसान सम्मान निधि योजना को लेकर जरूरी आंकड़े न देने पर अब भाजपा ने कांग्रेस पर निशाना साधा है। तो वहीं सूबे के कृषि मंत्री सचिन यादव से जब इस पूरे मामले पर सवाल किया गया तो वो अपना पल्ला झाड़ते हुए नजर आए और बहुत ही अजीबोगरीब जवाब सामने आया है। उन्होंने कहा कि तत्कालीन बीजेपी सरकार ने किसानों का कोई भी इस तरह का डेटा नहीं जुटाया था। देखिए इस खास रिपोर्ट में।
दरअसल केंद्र की मोदी सरकार ने किसान सम्मान निधि योजना के लिए कमलनाथ सरकार से लघु और सीमांत किसानों को सालाना छह हजार रुपए देने की योजना को लागू करने के लिए केंद्र किसानों की सूची मांगी थी। तो वहीं राज्य सरकार ने ये कहकर पल्ला झाड़ लिया था कि उनके पास अभी फिलहाल इसका डाटा नहीं आया है, इसके लिए अब उसे सर्वे कराना होगा और इसमें करीब तीन से चार महीने लग सकते हैं। इसी को लेकर भाजपा कांग्रेस एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप लगा रही है। तो वहीं राजधानी भोपाल में मीडिया से चर्चा के दौरान कृषि मंत्री ने पल्ला झाड़ते हुए कहा कि तत्कालीन बीजेपी सरकार ने इस तरह के किसानों का कोई आंकड़ा नहीं जुटाया था।
काम आप कर रहे हैं।
आ, देखिए, ए, एक मिनट, एक हाँ, एक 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 मिनट, एक सेकंड, एक सेकंड।
एक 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 प्रश्न करिए ना आप लोग।
स्मॉल स्मॉल देखिए, एक एक एग्रीकल्चर सेंसस जो है चौबीस अक्टूबर दो हज़ार अठारह को जारी की है। चुनौती देता हूं, देश के किसी राज्य में भाजपा बता दे जो ऐसा डेटा हो, उनके शासित राज्यों में भी अब तक कोई सूची नहीं दी है। सिर्फ एक करोड़ बारह करोड़ का क्लेम किया था, एक करोड़ अकाउंट में देने की उन्होंने बात की है। युद्ध स्तर पर madhya pradesh की सरकार उस काम को दिन रात अंजाम दे रही है।
देखिए, ये मैंने कहा हम madhya pradesh में madhya pradesh में हम तीन क की सरकार चला रहे हैं। क से किसान, क से कांग्रेस, क से कमलनाथ जी की सरकार चला रहे हैं। और इस सरकार में किसान के साथ किसी प्रकार का कोई अन्याय हमारी सरकार बर्दाश्त नहीं करने वाली।
प्लीज आप लोगों से निवेदन करते हैं, आपके सब प्रश्नों का जवाब देने के लिए ही सचिन जी यहाँ आए।
कांग्रेस सरकार की किसान हितैषी योजनाओं की जानकारी के लिए बुलाई प्रेस कॉन्फ्रेंस में मंत्री यादव सवालों के जवाब में बीजेपी पर सरकार की योजनाओं पर भ्रम फैलाने का आरोप लगाया, तो वहीं जानकारी न जुटा पाने के सवाल का मंत्री जी स्पष्ट जवाब नहीं दे सके। कृषि मंत्री ने किसान सम्मान निधि योजना को मोदी सरकार की राजनीतिक योजना करार दिया है।
देखिए, मैंने आपको पहले भी बताया कि ये किस ये जो योजना है, ये योजना किसानों की को आर्थिक रूप से मजबूत करने की दिशा में नहीं किया गया। ये निर्णय जो है राजनीतिक लाभ लेने के लिए किया गया था और ये निर्णय भी जो है डर के डर के ये निर्णय लिया गया है। जिस प्रकार से तीनों राज्यों में हमारे हमारे अन्नदाताओं ने जो है कांग्रेस की सरकार बनाने की दिशा में काम किया, एक बहुत बड़ा योगदान उन्होंने दिया। और अगर वाकई मोदी जी किसान हितैषी होते तो अपने कार्यकाल के अंतिम दिनों में जब आचार संहिता लगने में लगने के लिए लगने में कुछ ही दिन शेष रह गए थे, उस दिन आप ये योजना लागू करते हैं। और किस कैसी योजना लागू करते हैं आप?
अरे सूची देने में दिक्कत क्या है?
देखिए, सूची सूची देने में कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन आप ये बताइए, आप दस दिन में आप सरकार से ये उम्मीद करते हैं कि पूरी सूची मैं पूरे, क्योंकि एक एक किसान का मामला नहीं है, ये एक संयुक्त परिवार की हम बात कर रहे हैं और लघु सीमांत किसानों की हम बात कर रहे हैं। ऐसा कोई डेटा पिछले पंद्रह साल तक जो शिवराज सिंह जी की सरकार रही है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार रही है, उन्होंने ऐसा कोई भी डेटा, कोई भी आंकड़ा जो है आज तक संग्रह करके नहीं रखा है। हमारी सरकार प्रयासरत है और जब हमारे पास ये पूरा डेटा, पूरा फिगर्स हमारे पास आ जाएंगे, हम हम जो है उसको दे देंगे।
बता दें कि केंद्र की मोदी सरकार ने किसानों के लिए ठीक चुनाव से पहले किसान सम्मान निधि योजना का ऐलान किया था, जिसके तहत किसानों को साल भर में छह हजार रुपए दिए जाने की प्रावधान किया था। लेकिन एमपी में मोदी सरकार की योजना को नो कहकर झटका देने की कोशिश की है, लेकिन अब यही दांव कांग्रेस सरकार पर उल्टा पड़ता दिखाई दे रहा है। Bureau report, M P news, Bhopal.